Hey my name is Rahul Kuntal और आज मैं बात करने वाला हूँ डॉक्टर bhimrao ambedakar university के Agra के sports culture के बारे में कि उस यूनिवर्सिटी में sports का कल्चर कैसा है। So guys, welcome to the ground and ground lovers welcomes you. इस मैटर को मैं आप लोगों को शुरू से समझाता हूँ। तो डॉक्टर bhimrao ambedakar university में करीब 800 कॉलेजेस मान्यता प्राप्त हैं और इन 800 कॉलेजों में करीब 8 लाख से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स इस समय पढ़ रहे हैं। अब बात करते हैं sports fund की। तो sports fund में हर स्टूडेंट्स पचास रुपये यूनिवर्सिटी को sports फीस देता है। मतलब कि अगर 8 लाख स्टूडेंट पचास रुपये, अ, sports फीस दे रहे हैं तो यूनिवर्सिटी में करीब करीब 4 करोड़ रुपए जमा होता है। इसका मतलब है कि 4 करोड़ रुपए यूनिवर्सिटी sports में खर्च कर सकती है। इस यूनिवर्सिटी में खिलाड़ी एडमिशन लेता है ताकि वो sports में अपना कैरियर बना सके और sports में अच्छा प्रदर्शन करके Agra University का प्रतिनिधित्व कर सके। Agra University में हर साल खेलों का आयोजन किया जाता है। पहले हर खिलाड़ी इंटर कॉलेजिएट टूर्नामेंट खेलता है, फिर उसके बाद सेलेक्ट होकर वो Agra University की टीम में जाता है, जहां पर वो, अ, इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट्स में Agra University का प्रतिनिधित्व करता है। इतनी मेहनत के बावजूद जब वह खिलाड़ी सेलेक्ट होकर जाता है तो उसे ना किट दी जाती है, ना कोई ट्रैक शूट दिया जाता है, ना उन्हें किसी भी प्रकार का टीए और डीए समय से मिलता है और ना ही उन्हें सर्टिफिकेट कभी भी टाइम से मिलता है। इतनी बड़ी मात्रा में fund होने के बावजूद भी वह खिलाड़ियों पर खर्च नहीं किया जाता है। परिणाम स्वरूप खिलाड़ी इस यूनिवर्सिटी को छोड़कर दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना शुरू कर देते हैं। जब इस यूनिवर्सिटी से कोई सुविधा नहीं मिलती है तो सारे खिलाड़ी इस यूनिवर्सिटी को छोड़कर दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में चले जाते हैं। कुछ समय पहले जब खिलाड़ियों ने मिलकर यूनिवर्सिटी के अधिकारियों से बात करने की कोशिश की कि, अ, उन्हें किसी भी प्रकार की कोई सुविधा नहीं मिलती है, तो उन लोगों ने उल्टा खिलाड़ियों से गाली गलौज की, वहाँ पर उनसे हाथापाई भी की और खिलाड़ियों के खिलाफ एफआईआर भी कर दी और कुछ खिलाड़ियों को इसमें जेल भी जाना पड़ा। आज भी जब कोई खिलाड़ी वहाँ जाकर ये कह देता है कि उसे किट क्यों नहीं मिली या फिर टीए डीए या सर्टिफिकेट टाइम से कभी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो उस खिलाड़ी को ये धमकी दी जाती है कि तुम्हें टीम से निकाल दिया जाएगा। इस धमकी को देने के बाद खिलाड़ी को चुप करा दिया जाता है। कई बार यह, अ, जो खबरें हैं वो न्यूज़ चैनल्स पर, अ, अखबारों में और बहुत सी जगह यूनिवर्सिटी के अधिकारियों से भी शिकायत की जा चुकी है, लेकिन इस सब का अभी तक कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ है। एक तरफ जहां देश के प्रधानमंत्री खेलों को, अ, बढ़ावा देने के लिए इतना सब कुछ कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री सभी खिलाड़ियों का सम्मान करते हैं और उन खिलाड़ियों को समय-समय पर सुविधाएं उपलब्ध कराते रहते हैं। इस सब के बावजूद भी इस यूनिवर्सिटी में किसी भी प्रकार का कोई भी बदलाव नहीं हो रहा है। ऐसा लगता है जैसे इस यूनिवर्सिटी के जो अधिकारी हैं वो खेलों को बिल्कुल ही ख़त्म करने की योजना बना रहे हैं। मुझे नहीं पता कि इस सब का, अ, जो हल है वो कैसे निकलेगा, लेकिन ये सब आप लोगों के ऊपर है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि ये वीडियो शायद उस, अ, व्यक्ति तक पहुंच सके जो इसमें कुछ कर सकता है। Never stop learning, never stop playing. जय हिंद।